जब भी कोई मुझसे पूछता है कि पैसिव इनकम के कौन-कौन से तरीके हैं, तो मैं उसे दो बहुत अच्छे तरीके बताता हूं जिससे वो रात को सोते समय भी पैसे कमा सकता है, एक blogging और एक यूट्यूब। लेकिन जब भी मैं ये बताता हूं तो मुझे ये सब कुछ सुनने को मिलता है।
Blogging क्या है, मेरा तो बिल्कुल ही पल्ले नहीं पड़ता है।
ये सब झूठ है, कोई blogging से पैसा वैसा नहीं मिलता है।
Blogging तो मैं भी करना चाहता हूँ, लेकिन अभी तक यही समझ नहीं आ रहा कि किस टॉपिक पे लिखूँ या कौन सी निश चुनूँ, क्या हिंदी में लिखूँ क्या इंग्लिश में लिखूँ।
मैंने सुना है कि blogging केवल कंप्यूटर से ही हो सकती है। मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं है, मैं कैसे blogging कर पाऊंगा।
आजकल तो एआई का ज़माना है, सारे काम एआई से हो जाते हैं, तो blogging की क्या ज़रूरत है।
Blogging कौन कौन कर सकता है, मुझे तो ये नहीं पता। या मेरी वाइफ कर सकती है, मम्मी कर सकती है, मेरे पे तो वेबसाइट बनाना भी नहीं आता है।
तो सुना आपने, इतने सारे प्रश्न होते हैं blogging के बारे में जब भी आप किसी को blogging करने की सलाह देते हैं। लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूं कि blogging एक ऐसा साधन है जिससे आप अपनी पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो, यानी जब आप सो रहे होगे तब भी आपके पैसे बन रहे होंगे। और अगर आपके मन में ये विचार आता है कि आप blogging नहीं कर सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि दुनिया का हर व्यक्ति blogging कर सकता है। इसके लिए आपको कंप्यूटर की आवश्यकता नहीं है, अगर आपके पास फ़ोन है तो आप उससे भी blogging कर सकते हैं। तो इस blogging से पैसिव इनकम कैसे की जा सकती है, कैसे आप blogging से पैसा कमाते हैं, पहले तो हम इसको समझेंगे। उसके बाद हम समझेंगे कि एक Blog कैसे बनाते हैं, होस्टिंग कैसे खरीदते हैं और कैसे डोमेन होस्टिंग को आपस में जोड़ते हैं, कैसे blogging शुरू करते हैं और कौन-कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिन पे आप blogging कर सकते हैं। तो ये कोई छोटा-मोटा वीडियो नहीं है, एक कंप्लीट एपिसोड है जिसे हमने बहुत मेहनत से बनाया है। आशा करता हूँ ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखेंगे। तो पहले समझते हैं कि blogging से कैसे आप कमाई कर सकते हैं। और इससे पहले आप ये सीखें तो आपको बता देता हूँ, अभी हमारा जो दिवाली ऑफर है वो शुरू हो चुका है। एक तारीख से लेके पाँच तारीख के बीच में हमारे जो सारे कोर्सेज हैं, प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, उन पे आप आठ हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट ले सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है और ये मोबाइल नंबर है, अभी कॉल करिए और जाके पता करिए कि कैसे मिलेगा। ऑफर सीमित है।
ये है गूगल। इसका काम है इंटरनेट पे जितनी सारी वेबसाइट्स हैं उनका लेखा जोखा रखना। आपको एक बात और बता दूं, इन भाई साहब का अपना कुछ भी नहीं है, ये सारा डेटा इंटरनेट से ही लेते हैं और उसकी लिस्ट बनाते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। तो ये हैं आप, यानी ब्लॉगर। आप जब भी कुछ टाइप करते हैं तो उस पेज को सीधे गूगल को दे देते हैं और गूगल उसे अपने इंडेक्स में रख लेता है। साथ ही वो आपके आर्टिकल को बहुत गौर से पढ़ता है और उसकी कमियों को भी निकालता है। बहुत अच्छे पेजों को अपनी डायरेक्टरी में रखता है और ख़राब पेजों को अपनी डायरेक्टरी से बाहर कर देता है या सर्च में नीचे रखता है। जब कोई साधारण यूज़र अपने कंप्यूटर पर गूगल पे कुछ भी सर्च करता है तो उसको बहुत सारे रिजल्ट दिखाई देते हैं। ये सारे रिजल्ट वही होते हैं जो किसी ब्लॉगर ने या वेब डेवलपर ने टाइप किए होते हैं। अब गूगल आपके टाइप किए हुए कीवर्ड के आधार पे आपको कुछ पेजेस दे देता है या सर्च दे देता है जो आपके काम के होते हैं। अब आइए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि कोई एक ब्लॉगर पैसे कैसे कमा सकता है। जब आप इंटरनेट चलाते हैं तब आप किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं?
सीधी सी बात है, आप इस्तेमाल करते हैं वेब ब्राउज़र का। तो इसी तरह से गूगल ने भी अपने एक वेब ब्राउज़र गूगल क्रोम को बनाया है। यहाँ पर हम गूगल क्रोम का ही उदाहरण समझेंगे। तो हम यही समझेंगे गूगल क्रोम की मदद से कैसे गूगल अपना भी फ़ायदा करेगा और ब्लॉगर का भी फ़ायदा करेगा। अब मान लेते हैं मनोज एक computer user हैं जो अपने कंप्यूटर पर कुछ सर्च कर रहे हैं और गूगल क्रोम उन पर कड़ी नज़र रख रहा है। गूगल क्रोम उनके द्वारा सर्च की गई सारी जो डिटेल है, जो कीवर्ड्स हैं, उनको नोट करता जा रहा है। इन्हीं कीवर्ड्स को हम कुकी कहते हैं। अब आते हैं इस कहानी के अगले हिस्से पर। तो रोहित एक ब्लॉगर हैं जो बहुत दिनों से blogging कर रहे हैं और गूगल को भी बार-बार अपने ब्लॉग्स को लिख के इंडेक्सिंग के लिए दे देते हैं। अब रोहित बहुत दिनों से blogging कर रहे हैं, जिससे उनके Blog पर बहुत सारा ट्रैफिक भी आने लगा है गूगल की मदद से, और इससे बहुत सारे एडवर्टीज़र भी आकर्षित हो रहे हैं। लेकिन यहाँ एडवर्टीज़र को बड़ा कन्फ्यूज़न है कि आखिर वो रोहित के Blog पे अपने जो कार का ऐड है वो कैसे दें। तो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए वो फिर दोबारा से गूगल के पास जाते हैं। तो जैसा हम कहानी की शुरुआत में समझ चुके थे कि एडवर्टीज़र ब्लॉगर पर अपना विज्ञापन देना चाहता है और ब्लॉगर कमाई करना चाहता है, इन दोनों के बीच की कड़ी हो जाती है गूगल। तो यहाँ पे ये भी समझना होगा कि कोई भी एडवर्टीज़र ब्लॉगर पे सीधे विज्ञापन नहीं दे सकता, वो किसी ऐसी सर्विस के पास जाना चाहता है जहाँ पे उसको ज़्यादा ट्रैफिक मिले। तो इसके लिए गूगल ने एक बहुत अच्छा समाधान किया। एडवर्टीज़र के लिए उन्होंने एक सर्विस बनाई जिसका नाम था गूगल एड्स। एडवर्टीज़र को गूगल एड्स दिए जहां पर वो अपने विज्ञापन लगा सकता था। इसके बदले एडवर्टीज़र ने गूगल को पैसे दिए। अब गूगल ये विज्ञापन ब्लॉगर पर दिखाएगा, लेकिन इसके लिए भी उसको एक सर्विस की आवश्यकता पड़ेगी और उस सर्विस का नाम है गूगल एडसेंस। इस सर्विस के माध्यम से गूगल और ब्लॉगर्स आपस में साझेदारी करते हैं और एडवर्टीज़र का दिया हुआ विज्ञापन ब्लॉगर अपने Blog पे लगा सकता है। अब जो भी व्यक्ति इस विज्ञापन को देखेगा और जो पैसे एडवर्टीज़र ने गूगल को दिए हैं उसको ब्लॉगर और गूगल दोनों आपस में मिलके बांट लेंगे। तो जैसे हम शुरुआत में बात कर रहे थे कि जब भी यूज़र अपने वेब ब्राउज़र पे कुछ भी टाइप करता है तो गूगल क्रोम या अन्य वेब ब्राउज़र उस पर कड़ी नज़र रखते हैं और एक फाइल कुकी के रूप में सेव कर लेते हैं। अब मान लीजिए मनोज जो कि एक यूज़र हैं और इंटरनेट पे कार के बारे में कुछ सर्च कर रहे हैं, तो कुकी के आधार पे कार कंपनी द्वारा दिए गए ऐड को गूगल क्रोम मनोज को दिखाना शुरू कर देगा और अगर मनोज इंटरेस्टेड होंगे तो उस पर क्लिक करेंगे और ऐसा करने से एडवर्टीज़र, गूगल और ब्लॉगर तीनों का बराबर फायदा होता है।
तो आशा है आप समझ गए होंगे कि blogging से कमाई कैसे होती है। तो जैसे आपने ऐड लगाए तो ऐसा तो नहीं है कि Blog रात में बंद हो जाएगा, Blog रात में भी चलेगा, दिन में भी चलेगा। जब जब गूगल पे कोई जाके सर्च करेगा तो वो आपके Blog पे आएगा और आपके Blog पे आके जो विज्ञापन उसको दिखाई देंगे उस पर क्लिक करेगा और आपके जो पैसे हैं वो बनते रहेंगे।
इसके अलावा भी blogging से कमाई के बहुत सारे तरीके हैं जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। ये जो वीडियो है ये बिगनर लेवल का है, तो इसमें सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि एक Blog कैसे बनाते हैं। तो देखो, Blog बनाने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म की आवश्यकता होती है, यानी होस्टिंग की आवश्यकता होती है और डोमेन की आवश्यकता होती है, जहां पे अपना जो आपका टेक्स्ट है, जो आर्टिकल है, जो फोटो है, वो सारी चीज़ें आप जाके रखेंगे। और यदि आप कमाई के पर्पज से Blog बना रहे हैं तो वो जो प्लेटफॉर्म है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट होना चाहिए, यूज़र के लिए जो आपका Blog है वो बहुत ही खूबसूरत होना चाहिए। तो इसके दो तरीके हैं। एक तरीका है कि आप ब्लॉगर पे चले जाएं, वहाँ पे आप फ्री में होस्टिंग ले लें, फ्री में डोमेन ले लें और वहाँ अपना Blog शुरू करें प्रैक्टिस करने के लिए, लिखने की प्रैक्टिस करें। और दूसरा तरीका है प्रोफेशनल, यानी Wordpress के प्लेटफॉर्म पर आप जाएं, प्रॉपर होस्टिंग खरीदें, डोमेन खरीदें और वहाँ पे Blog शुरू करें। वहाँ 90% ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके Blog को सक्सेस होने के। मैं ही नहीं कह रहा हूँ, दुनिया के 90% जो Blog हैं और वेबसाइट हैं वो Wordpress पे ही होस्ट किए जाते हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि Wordpress पे एक Blog को कैसे होस्ट करते हैं, कैसे होस्टिंग परचेज करते हैं। तो इसके लिए हम आ जाएंगे जो सबसे बेस्ट होस्टिंग सर्विस है उसकी वेबसाइट पर, जिसका नाम है होस्टिंगर। और अभी यहाँ पे ना 80% की सेल चल रही है। अगर अभी आप ले लेते हैं, आज या कल में जब भी लेते हैं, तो वेबसाइट पे आप चले जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ जाके क्लिक करिए। यहाँ पे क्लेम डील पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको जो प्रीमियम होस्टिंग है इनकी वो एक सौ उनतीस रुपये या एक सौ तीस रुपये में मिल जाएगी, और जो मोस्ट पॉपुलर बिजनेस होस्टिंग है वो आपको मिल जाएगी दो सौ पचास रुपये में। आप जिस भी होस्टिंग को चाहें उसको ले सकते हैं। नीचे एक बार इसको कंपेयर ज़रूर करा लीजिएगा कि भाई इस होस्टिंग में आपको क्या क्या मिल रहा है और यहाँ आपको क्या मिल रहा है। सो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप इनके कार्ट में आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको होस्टिंग का जो टाइम पीरियड है वो सिलेक्ट करने के लिए दिया जाएगा। जैसे आपको एक महीने के लिए चाहिए, बारह महीने के लिए चाहिए या दो साल के लिए चाहिए। तो उदाहरण के लिए हम यहाँ पे एक साल का होस्टिंग प्लान खरीदेंगे। जब हम नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पे जीएसटी लगा के ये प्लान मुझे पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का पड़ेगा। यहाँ पे यदि आप एक coupon code my big guide enter करते हैं और अप्लाई करते हैं तो इस प्लान में आपको दस प्रतिशत की छूट और मिल जाएगी। यानी एक साल का जो प्लान है वो आपको चार हज़ार नौ सौ अट्ठावन रुपये का पड़ जाएगा। यहाँ पे आप अकाउंट बनाइए, इतनी सारे पेमेंट गेटवे या सर्विसेज दे रखी हैं, किसी से भी पेमेंट करिए और यहाँ से इसे सबमिट करके आगे बढ़िए।
तो देखो, अभी हमने यूपीआई के थ्रू इस होस्टिंग सर्विस के लिए पेमेंट कर दिया है और अभी हम देखो इसके अंदर जो डैशबोर्ड है होस्टिंगर का वहाँ पे आ गए हैं। अब यहाँ पे जैसे आप इस डैशबोर्ड के अंदर आएंगे तो आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा क्लेम your free domain, यानी इस प्लान के अंदर हमारे जो फ्री डोमेन है हम उसे यहाँ से क्लेम कर सकते हैं। क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोई भी एक डोमेन नेम डालना है। तो मैंने यहाँ पे एक डोमेन नेम के बारे में सोचा है जिसका नाम मैंने रखा है टेक विद्या, और यहाँ से मैं इसके लिए एक्सटेंशन सेलेक्ट कर लेता हूँ। मुझे डॉट इन पे चाहिए, डॉट शॉप पे चाहिए, डॉट ऑनलाइन या डॉट कॉम पे चाहिए, कोई भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसा भी आपने सोच रखा हो। वैसे इन सबका अलग अलग मतलब होता है। डॉट कॉम मतलब कमर्शियल है, डॉट इन्फो मतलब इन्फॉर्मेटिव है, वैसे इससे आपके वेबसाइट के ट्रैफिक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वेबसाइट जैसे खुलनी है वैसे खुलेगी, लेकिन सिर्फ ये बताती है कि आपकी वेबसाइट की कैटेगरी क्या है, ठीक है। तो यहाँ से डॉट को डॉट इन भी आप ले सकते हो और डॉट इन भी आप ले सकते हो। अब इसको हम सर्च करके देखेंगे कि क्या ये डोमेन नेम उपलब्ध है। अब देखो ये डोमेन नेम जो है टेक विद्या डॉट इन उपलब्ध है। अगर ये नहीं होगा तो ये आपको बताएगा कि भैया ये अवेलेबल नहीं है, आप कुछ और सर्च कर लो। तो यहाँ से सिंपल इसको क्लेम करना है, यानी ले लेना है फ्री में, एक रुपया भी नहीं देना। देखो इस डोमेन नेम की जो कॉस्ट है वो छः सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन यहाँ पे हम ज़ीरो कॉस्ट में इसको परचेज करने वाले हैं। अब तो जो प्लान मानो कि हमने तीन हज़ार रुपये का लिया था, अब वो समझो कि छः सौ निन्यानवे आप उसमें से माइनस कर दो तो वो प्लान आपको पड़ गया कितना, तेईस सौ रुपये, यानी दो हज़ार तीन सौ रुपये का। तो इसको हम क्लेम कर लेते हैं। अब देखो डोमेन नेम भी हमारे पास आ गया। अब डोमेन नेम की एक छोटी मोटी सेटिंग होती है, आप यहाँ से उस सेटिंग को कर सकते हो। आप पहले चीज़ आपको अपना कंट्री भरना है, पूरे बारीक बारीक स्टेप बता रहा हूँ, ध्यान से पूरा वीडियो देखना, बड़ा मज़ा आने वाला है। अब ये कंपनी के लिए बना रहे हो कि पर्सनल बना रहे हो, दोनों में से एक सेलेक्ट कर लो और नेक्स्ट कर दो। उसके बाद अपना पूरा जो बायोडेटा है, आपके स्टेट, रीजन, सारी चीज़ को आप यहाँ पे भर सकते हो। बहुत ज़्यादा बारीक इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मेरे को कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पे सार्वजनिक नहीं करनी है तो उनको मत करिए। उसके बाद रजिस्ट्रेशन को आपको यहाँ से फिनिश करना है और जो टेक विद्या है वो आपका प्रॉपर तरीके से रजिस्टर हो जाएगा, यानी डोमेन नेम जो है वो प्रॉपर रजिस्टर हो जाएगा। अब आप वेबसाइट बनाने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा आ गया यू आर ऑलमोस्ट there, इसको कर देंगे हम कंटिन्यू एंड ये इस तरह से आपका यहाँ पे आ जाएगा। और अगली साल जब आप इसे रिन्यू कराएंगे तो आपको सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे देने हैं। अब हमको वेबसाइट डिज़ाइन करनी है। इसके बाद अगला स्टेप आता है वेब डिज़ाइनिंग का। तो अब हम चले जाएंगे फिर से होम पेज पे। अब चलिए अपने वेब डिज़ाइनिंग वाले सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। आपको यहाँ पे आपकी प्रीमियम वेब होस्टिंग दिखाई देगी। यहाँ पे आपको जाना है सेटअप के ऑप्शन पे और यहाँ पे स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा कि भाई जो वेबसाइट बना रहे हो वो किसके लिए बना रहे हो, तो मैं यहाँ पे अपने लिए बना रहा हूँ, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे आपसे फिर से पूछेगा who is creating the website, कौन बना रहा है, तो आप खुद बना रहे हो या आपने कोई डेवलपर हायर किया, तो भैया मैं खुद बना रहा हूँ। अब कुछ क्वेश्चन और आपसे पूछेगा कि भाई ये वेबसाइट किसके लिए है, ऑनलाइन स्टोर है, Blog है, बिजनेस है, पोर्टफोलियो है, अनदर है। तो आप यहाँ पे जो भी ऑप्शन, जिस भी तरह का आपका वेबसाइट का कैटेगरी हो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो व्लॉग अगर आप बना रहे हो या बिजनेस के लिए बना रहे हो तो आप वो सेलेक्ट कर लो, अगर पोर्टफोलियो बना रहे हो तो वो आप सेलेक्ट कर लो। तो मैं यहाँ से पोर्टफोलियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये पूछ रहा है do you need help building your website, तो मैं इससे बोलूँगा यस प्लीज़, मैं बिगिनर हूँ और मुझे मदद चाहिए। तो यहाँ पे जैसे आप आ, मदद मांगेंगे इससे तो ये आपको दो चीज़ें यहाँ पे देगा, दो ऑप्शन आएंगे, पहला क्रिएट अ न्यू वेबसाइट और माइग्रेट माई वेबसाइट. अब क्रिएट अ न्यू वेबसाइट क्या है, आपको बिल्कुल नई वेबसाइट बनानी है, और माइग्रेट का मतलब है पुरानी अगर कोई आपका Blog हो, वेबसाइट हो, वो यहाँ पे लेके आना है सारा डेटा, तो आप यहाँ से लेके आ सकते हो। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे क्रिएट अ न्यू वेबसाइट को।
अब जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें मिलेंगी। पहला select a platform, Hostinger builder, और यहाँ पे दूसरा मिलेगा आपको Wordpress. अब Wordpress किसके लिए है? जो पहले से वेब डिजाइनिंग की नॉलेज रखते हैं, मैनुअल सारी चीज़ों को बनाना जानते हैं। तो Wordpress दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर दुनिया भर के वेबसाइट्स बनाए जाते हैं। लेकिन होस्टिंगर यहाँ पे हमको एक चीज़ और देता है, अगर आपको नॉलेज नहीं है, जीरो नॉलेज है, Wordpress के लिए बहुत सारी नॉलेज चाहिए आपको, आपको सीखना पड़ेगा प्रॉपर, लेकिन आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो आप होस्टिंगर बिल्डर को सेलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट होस्टिंगर बिल्डर पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपसे पूछेगा भाई आपको डोमेन सेलेक्ट करना है, कौन सा करना है, तो हम यहाँ टेक विद्या को सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर और भी कोई डोमेन होता तो वो आप सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। अब इसको यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे तो हमने टेक विद्या को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे देखो कुछ प्रोसेस चल रहा है वेब बिल्डर के बारे में, और वो जब पूरा हो जाएगा तो हमको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी। अब आप देखो यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट दिए गए हैं, पोर्टफोलियो से रिलेटेड, फोटोग्राफी से रिलेटेड, पॉपुलर बहुत सारे टेम्पलेट हैं, ब्लैंक टेम्पलेट हैं, लैंडिंग पेज हैं, रेज्यूमे हैं, इवेंट है, बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। आप जो भी चाहें उस टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। और सिर्फ आपको जैसे एम एस वर्ड में कुछ टेम्पलेट होते हैं ना, उनमें कुछ चेंजेस करने होते हैं। अब जैसे मैं आपको दिखाता हूँ पॉपुलर टेम्पलेट्स, अब ये पॉपुलर टेम्पलेट आ गए बहुत सारे, और कुछ एक छोटे मोटे चेंज करके आप कोई भी एक वेबसाइट बना सकते हो। देखो मैं जाता हूँ ई कॉमर्स के सेक्शन पे, तो ई कॉमर्स वेबसाइट्स के मुझे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर कोई क्लाइंट आपके पास ऐसा आता है ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना है, कोई क्लाइंट ऐसा आता है जिसकी कुछ सर्विसेज हो, उसके बारे में आप एक कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हो और उसको चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आ, कोई कम्युनिटी की वेबसाइट है वो आपको बनानी है, आप यहाँ से कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट करके उसको चेंज कर सकते हो। इसके साथ में अगर कोई फोटोग्राफी से रिलेटेड कोई पर्सन है वो चाह रहा है फोटोग्राफी की वेबसाइट बनाना, तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो अब मान लीजिए मुझे ये जो पहला वाला टेम्पलेट है इसको मुझे एडिट करना है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा स्टार्ट बिल्डिंग पे, और ये इस तरह से मेरे सामने जो वेबसाइट है वो खुल जाएगी। अब देखो now get in ready in one day, आप ये तो कह रहा है कि आप एक दिन में बना सकते हो, मैं कह रहा हूँ कि कुछ टाइम में ही, अभी हमने किया ही किया, कुछ नहीं किया, और देखो हमारे वेबसाइट का जो टेम्पलेट है वो रेडी है, हमें कुछ नहीं करना है। अब कुछ चीज़ें हैं है ना, जिनको आप चेंज करके ये सारी चीज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे साइट सेटअप चेकलिस्ट लिखा हुआ है, और यहाँ पे सारी चीज़ें इन्होंने पॉइंट्स दे रखे हैं, पॉइंट्स को सिर्फ आपको फिल करना है। जैसे एडिट हेडलाइन टेक्स्ट, तो हेडलाइन टेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, मानो टेक विद्या। तो ये हेडिंग टेक्स्ट है, इसको अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे सिंपल एडिट टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये पूरा हेडिंग सेलेक्ट करना है। मैंने टेक विद्या नाम रखा था, ठीक है। अब ये बड़ा हो गया तो जैसे एम एस वर्ड में फॉन्ट साइज को छोटा करते हो वैसे आप कर सकते हो। ये देखो कितना छोटा कर दिया मैंने, 72 करके देखते हैं, हंड्रेड थोड़ा सा और छोटा है, और बड़ा करके देख लेते हैं, वन फिफ्टी, टू हंड्रेड करके देखते हैं, टू हंड्रेड पे बिल्कुल फिट हो गया। ठीक है, अब जो नीचे वाला टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विद अभिमन्यु और इस टेक्स्ट को मैं छोटा कर दूंगा, तो ये सेवेंटी टू पे मैं कर देता हूँ। देखो ये देखो टेक विद्या विद अभिमन्यु। अब यहाँ पे आप कुछ भी चेंज, आपको कोई इमेज लगानी है वो आप लगा सकते हो, इमेज को रिप्लेस कर सकते हो या अल्ट टेक्स्ट। कितना सिंपल है, हम कुछ नहीं कर रहे हैं। अगर ये अच्छा नहीं लग रहा आप इसको यहाँ से हटा भी सकते हो। अब देखो ये सिंपल बन गया। अब ये पीछे जो इमेज आ रही है इस पे जैसे एम एस वर्ड में आप बनाते हो ना किसी पेज को, बिल्कुल वैसे ही है, कोई भी यहाँ पे आपको कुछ अलग नहीं करना है, बहुत आसानी के साथ में आप कर सकते हो। इस पे आपको डबल क्लिक करना है, ये इमेज आप जैसे रिप्लेस करना चाहोगे तो यहाँ पे और बहुत सारे इमेजेस आ जाएंगे। तो ये जो सारे इमेजेस हैं यहाँ पे बिल्कुल फ्री दिए गए हैं, आपको एक भी रुपया नहीं देना है। अब मानो आ, ये जो इमेज है इसको मुझे चेंज करना है, तो यहाँ पे या तो सिंपल आप डबल क्लिक कर दो, रिप्लेस इमेज पे चले जाओ और देखो यहाँ पे बहुत इमेज दिए गए हैं। अब जैसा इमेज ये पीएनजी दिया गया है वैसा आप कोई और भी इमेज सेलेक्ट कर सकते हो। तो डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से जाते हैं, इस डॉक्यूमेंट पे जितने भी इमेज हमारे पास हमको मिले हैं वो इमेजेस को हम चेंज कर सकते हैं। तो माई लाइब्रेरी से मैं ये वाली इमेज मान लीजिए सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो देखो ये इमेज यहाँ पे आ गई। अब मुझे वही दूसरी इमेज सेलेक्ट करनी है तो मैं उसी को सेलेक्ट करके और यहाँ पे दोबारा से लगा सकता हूँ। अब देखो यहाँ पे आप नीचे जाओगे, फिर से चेकलिस्ट को चेक करो। अब देखो edit paragraph text, add your logo, update social media icons, check your site mobile view, optimize home page from Google और गो लाइव, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, एक एक करके इन सभी ऑप्शंस को आप क्लियर करते जाइए। जैसे ये है, आपको ये चेंज करना है इसमें कुछ, है ना, फिर अगले ऑप्शन में इसमें आपको थोड़ा बहुत अगर चेंज कर देंगे तो वहाँ पे वो टिक लग जाएगी। ठीक है, तो मैं कुछ चेंज कर देता हूँ। ठीक है, ये मैंने चेंज कर दिया और ये टिक मेरी यहाँ पे क्लियर हो गई। इसके बाद में यहाँ पे कुछ और ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे ये चेंज बैकग्राउंड वाला। अब आपको लग रहा है कि ये जो बैकग्राउंड कलर है ये ठीक नहीं है, आपको कोई और कलर चाहिए तो यहाँ से ये बैकग्राउंड कलर को भी आप चेंज कर सकते हो। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जब भी आप बैकग्राउंड कलर चेंज करो तो जो टेक्स्ट का कलर है वो कुछ और होना चाहिए। जैसे मैंने ये बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया तो मेरा टेक्स्ट दिखाई देते रहना चाहिए, ऐसा ना हो कि आपने सेम कलर का बैकग्राउंड कलर ले लिया है लेकिन वो जो टेक्स्ट है वो फिर आपको दिखाई ना दे। तो बैकग्राउंड कलर का सिलेक्शन आप अपने हिसाब से कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैं आपको अलग-अलग जो कलर हैं बैकग्राउंड के वो मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप आ, किसी और कलर सेक्शन में भी जा सकते हो। देखो इस तरह से ये बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हो। इसके बाद में नीचे बहुत सारे जो सेक्शंस दिए गए हैं उनको भी अपने हिसाब से बदल सकते हो। यहाँ तक कि नीचे आप चले जाओगे तो ये देखो यहाँ पे एक इन्होंने कॉन्टैक्ट फॉर्म दिया है। कॉन्टैक्ट फॉर्म को जैसे आप यहाँ से एडिट करोगे आपको किस ईमेल पे वो कॉन्टैक्ट फॉर्म के जो डिटेल है, जो मैसेज है वो चाहिए, तो यहाँ पे आप ईमेल आईडी बदल सकते हो। यहाँ पे कुछ फील्ड दिए गए हैं, इन फील्ड्स में आपको कुछ और डेटा ऐड करना है। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे छोटा सा मैं शॉर्ट आंसर लिखवाऊँगा। अब देखिए शॉर्ट आंसर वाला आ गया यहाँ पे। अब मेरे को क्या करना है, फील्ड का जो लेबल है, ये जो ऊपर लिखा हुआ वो चेंज करना है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ओ टी पी, सिंपल आपको दिखाने के लिए, ठीक है। और यहाँ से इसको बस डन कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे ओ टी पी आ गया। ओ टी पी लिख के भी कोई अगर चाहे तो सबमिट कर सकता है। इस तरह से ये चेंज करना है, बस आपको डबल क्लिक करना है, आप इसे चेंज कर सकते हो। अब पूरे वेबसाइट का जो स्टाइल है वो आपको चेंज करना है, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे सारे कलर दे रखे हैं। अब जहाँ जहाँ जो भी कलर यूज़ हुआ होगा आपको वो चेंज करना है। मानो ये कलर कई जगह यूज़ हुआ है और ये आपको बदलना है, तो इस कलर को चेंज कर सकते हैं आप दूसरे कलर से। मैं यहाँ पे ग्रीन कलर लगा देता हूँ, ये देखिए इस तरह का, और यहाँ से ओके करूँगा। अब देखो पूरे वेबसाइट पे जहाँ जहाँ वो जो पर्पल कलर था वो यूज़ हो रहा था वो बदल गया है ना। इसी तरह से आप जो भी कलर थीम चाहें वो यहाँ से बदल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ एआई टूल भी दिए गए हैं, जैसे लोगो मेकर है, एआई राइटर है, एआई हीट मैप है। अब लोगो मेकर पे आप चले जाइए, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे दिया गया, कोई भी आप लोगो यहाँ पे बना सकते हो। तो ये क्रिएट अ लोगो या जनरेट अ लोगो, तो क्रिएट अ लोगो पे चले जाते हैं, ब्रांड नेम डाल देते हैं, ठीक है, टेक विद्या, एंड यहाँ पे डाल देते हैं टैग, सेलेक्ट कर लेते हैं। किस तरह की वेबसाइट है, कहाँ यूज़ करेंगे, वेबसाइट के ऊपर करेंगे हम इसको। अब देखो यहाँ कई सारे लोगो हमको मिल गए। आप कोई भी लोगो, अब ये जैसे फ्री आप ऑनलाइन जाओगे लोगो बनवाने के लिए तो ये पेड में बनेंगे, फ्री में नहीं बनेंगे। तो आप कोई भी एक लोगो जो आपको अच्छा लगे वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से हम ये मान लीजिए इस लोगो को ले लेते हैं और डाउनलोड कर लेते हैं। ये वाला लोगो मान लीजिए हमें चाहिए, अब ये डाउनलोड हो गया, जिप फाइल में आया है। उसके बाद में आप कहीं भी उस लोगो को अपलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको पेज और नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा। कोई एक पेज और जोड़ना है, भाई वेबसाइट में एक सिंगल पेज थोड़ी होता है, बहुत सारे अलग अलग पेज होते हैं, जैसे अबाउट अस का भी होता है, कॉन्टैक्ट अस का भी होता है। तो यहाँ पे ये वाला जो पेज है ये आपको यहाँ दिख रहा है, ऐड पेज पे क्लिक करोगे तो एक एम्प्टी पेज आ जाएगा, पेज का ये यूआरएल आ जाएगा। यूआरएल जैसे मैंने आपको बताया ना जो ऊपर दिखाई देता है। अब देखो ये पेज आ गया एम्प्टी। इस पेज के लिए भी आपको कोई स्टाइल चाहिए, एलिमेंट चाहिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करके उसे जोड़ सकते हो। देखो ये जैसे मैं क्लिक करूँगा इस पे तो देखो ये आ गया यहाँ पे। अब ये पेज बन गया मेरा एक। अब जैसे ही मैं यहाँ से गो लाइव करूँगा तो ये वेबसाइट जो है मेरी वो लाइव चली जाएगी। जैसे मैंने इसको किया गो लाइव, ये देखिए अब टेक विद्या डॉट इन जैसे आप खोलेंगे व्यू योर वेबसाइट, देखो यहाँ पे आ, इन्होंने यहाँ पे H T T P S certificate भी दे दिया है और जो वेबसाइट है मेरी वो लाइव चली गई है। आप बैकएंड में कभी भी इसको चाहें तो अपडेट कर सकते हैं। देखो कितनी प्रोफेशनल वेबसाइट हमने यहाँ पे बना दी है। तो देखिए कितनी खूबसूरत वेबसाइट हमने यहाँ पे बना ली है। अब ये वेबसाइट लाइव भी चली गई है और जो पेज हमने बनाया था एम्प्टी वाला, वो पेज भी देखो ये पेज का डिज़ाइन आ गया है। और दोबारा से अगर आप लोगो पे क्लिक करेंगे तो ये लोगो आपको आपके होम पेज पे ले जाएगा। तो एक कंप्लीट वेबसाइट डिज़ाइन हो गई है। अब देखिए जब वेबसाइट कंप्लीट हो गई है तो एक बहुत बड़ा प्रश्न और आता है नए यूजर्स की तरफ से कि सर वेबसाइट लाइव हो गई है, क्या लाइव होने के बाद भी हम कुछ चेंजेस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल होस्टिंगर के वेबसाइट पे जाना है और उसके एच पैनल पे पहुंच जाना है। जब आप एच पैनल पे पहुंचेंगे और होम पे चले जाइए या फिर आप अपने वेबसाइट वाले सेक्शन पे चले जाइए, यहाँ पे आपकी जो वेबसाइट है ना वो आपको दिखाई देने लग जाएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है एडिट वेबसाइट पे। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से वही बिल्डर ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपने अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन किया था। ये बिल्डर आ गया। अब जैसे मानिए कि जो पेज हमने बनाया था उसका नाम हमने बदला नहीं था। अब यहाँ पे अगर आपको पेज का नाम बदलना है तो पेज एंड नेविगेशन पे आपको चले जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है, न्यू एम्प्टी पेज पे क्लिक करना है और जैसे सेटिंग्स पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको रीनेम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे नाम बदल देना है। तो मैं डाल देता हूँ अबाउट अस, ठीक है, अबाउट अस मैंने डाला और सेव किया। तो आप देखो यहाँ पे अबाउट अस आ जाएगा और जैसे ही मैं इसको अपडेट वेबसाइट करूंगा तो जो मेरी लाइव वेबसाइट है उसके ऊपर ये पेज का जो नाम है वो बदल जाएगा। देखिए वेबसाइट चेंज आर पब्लिश्ड. और फिर से अगर मैं अपनी वेबसाइट को देखूंगा तो देखो ये पुराने वाले पे मुझे क्या दिख रहा था, न्यू एम्प्टी पेज, और नए वाले पे क्या दिख रहा है, अबाउट अस, ठीक है। इसी तरह से अगर आपको किसी पेज के ऊपर, जैसे ये है आपका मेन, जो मेन पेज है वो ये है आपका, इस पे भी कुछ चेंजेस करने हैं तब भी आप बड़े आसानी के साथ में कर सकते हो। तो चलिए अब सीख लेते हैं कि अब आपकी वेबसाइट कंप्लीट बन चुकी है, अब Blog कैसे करते हैं वेबसाइट के ऊपर, यानी जो आर्टिकल्स हैं वो कैसे लिखते हैं, कहाँ वो टूल आपको मिलेगा जिससे आप आर्टिकल लिख पाएंगे और एआई की मदद से आप आर्टिकल्स के लिए रिसर्च भी कर पाएंगे। देखो आपने सुना होगा चैट जीपीटी जैसे बहुत सारे ऐसे टूल हैं जो आपके टॉपिक के आधार पे आपको एक आर्टिकल या सजेशन आपको दे देते हैं। तो यही मिल जाए बहुत कुछ है। तो जब आप यहाँ पे जाएंगे तो साइड में आप देखेंगे कि Blog का ऑप्शन आपको यहाँ पे और मिलेगा। Blog पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको Blog के मैनेज करने के लिए कुछ चीज़ें मिलेंगी, जैसे ऑल, ड्राफ्ट, शेड्यूल्ड और पब्लिश। अब ऑल में आपको वो सारे Blog की लिस्ट दिखाई देगी जो अभी तक आप लिख चुके हो। ड्राफ्ट में वो लिस्ट आपको दिखेगी जिसके ऊपर आप काम कर रहे हो। शेड्यूल्ड माने आज आपने लिखा और कल आपको पब्लिश करना है, वो लिस्ट आपको यहाँ पे दिख जाएगी। और पब्लिश्ड में जो आर्टिकल्स आपके पब्लिश्ड हैं वो आपको दिखेंगे। अब Blog का जो नया आर्टिकल है वो कैसे लिखना है, नीचे आपको ऐड न्यू पोस्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पे न्यू पोस्ट लिखने के लिए आपके पास में एक पूरा पेज ओपन हो जाएगा और जैसे मैं यहाँ पे जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ योर ब्लॉग पोस्ट के नाम से यहाँ पे भी आपको दिखने लग जाएगा। अब ये ड्राफ्ट है क्योंकि ये वेबसाइट पे लाइव नहीं हुआ है। अब जैसे आप इस पे जाओगे तो, तो कोई दो तीन चीज़ें आपको मिलेंगी यहाँ पे देखने को। मैं अभी कुछ देर के लिए इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ। यहाँ से क्लिक करके आप दोबारा से वो सेक्शन को ओपन कर सकते हैं। सो, यहाँ पे ऐड न्यू सेक्शन का ऑप्शन है। अगर कुछ रीडिज़ाइन करना चाह रहे हो, कुछ एक्स्ट्रा सेक्शंस आप डालना चाह रहे हो आर्टिकल में, तो वो यहाँ से आप डाल सकते हो। अभी कुछ सिंपल चीज़ें हैं। ये आपका टाइटल है योर ब्लॉग पोस्ट, और तो इसको आपको एडिट करना है तो यहाँ से चेंज पोस्ट टाइटल पे क्लिक करिए और ये एक आपके सामने डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जहाँ पे ब्लॉग पोस्ट सेटिंग ड्राफ्ट लिखा हुआ है। यहाँ से आप अपना टाइटल चेंज कर सकते हैं। अब मान लीजिए मुझे लिखना है कि आ, मैं एक बेसिक एक डेमो टाइटल ले लेता हूँ, व्हाट इज़ computer, computer क्या है, तो यहाँ पे डाल देता हूँ, मैं हिंदी में लिख देता हूँ। तो यहाँ पोस्ट टाइटल में मैंने लिखा, मैं जो जानकारी देने वाला हूँ वो ये है कि कंप्यूटर क्या है और वो कैसे काम करता है। इसके बाद ही हमसे पूछेगा कि भाई ब्लॉग पोस्ट की डिस्क्रिप्शन लिखिए, यानी आप जो आर्टिकल लिखने वाले हैं उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ जानकारी दे दीजिए कि आपका जो टाइटल है या पोस्ट आर्टिकल है वो क्या कहने वाला है, संक्षेप में थोड़ा सा यहाँ बता दीजिए। तो देखिए यहाँ पे एक छोटी सी डिस्क्रिप्शन मैंने इस आर्टिकल के बारे में यहाँ पे हिंदी में टाइप कर दी है। Blog अब आप किसी भी भाषा में कर सकते हैं, आपको नहीं सोचना है कि इंग्लिश में ही करना है, हिंदी में ही करना है। तो यहाँ ये छोटी सी डिस्क्रिप्शन मैंने टाइप कर दी है जो इस आर्टिकल के बारे में आपको बताती है। इसके बाद आता है पोस्ट का यूआरएल जो आपको ऊपर यहाँ पे दिखाई देता है। तो ये जो यूआरएल है ये आपको मेन आपके वेबसाइट के यूआरएल के पीछे दिखाई देगा। तो ये इसको भी हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं, इसको हम इंग्लिश में टाइप करेंगे इस तरह से। और देखिए जैसे जैसे मैं स्पेस लगाता जा रहा हूँ तो जो स्पेस है उसके बीच में डैश अपने आप लगता जा रहा है, जिससे एक यूआरएल जो है यूज़र फ्रेंडली बन जाए, एसईओ फ्रेंडली बन जाए। इसके बाद में आप पोस्ट के ऑथर का नाम टाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना ही नाम टाइप कर दूंगा क्योंकि इसे अभी मैं लिख रहा हूँ। और यहाँ पे पोस्ट की डेट और शेड्यूल का टाइम, अगर दो दिन बाद आपको पोस्ट करनी है, तीन दिन बाद करनी है, तो वो आप यहाँ से शेड्यूल करा सकते हैं। मान लीजिए अब ये पोस्ट मुझे कल करनी है तो अभी मैं शेड्यूल का टाइम तो नहीं डालूंगा। इसके बाद यहाँ पे फीचर्ड इमेज, जो इमेज आपको यहाँ पे दिख रही है वो इमेज आप यहाँ पे पहले ही डाल सकते हैं। तो एक कंप्यूटर की कोई इमेज मैं यहाँ पे बना लेता हूँ और उसके बाद फिर मैं इसको यहाँ पे डालूंगा। तो इसके लिए आपको जो फीचर्ड इमेज है उसे बनाने के लिए आप कैनवा वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है Blog और यहाँ पे ब्लॉग बैनर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप ब्लॉग बैनर पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ब्लॉग बैनर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप चाहें तो अपना ब्लैंक भी यहाँ से बना सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं एक ब्लैंक पे क्लिक करके उसको बनाने की कोशिश करता हूँ। सो, अभी हम दोबारा से फीचर्ड इमेज सेटिंग के ऑप्शन पे आ गए हैं और यहाँ से इस इमेज को हम रिप्लेस करेंगे अपने कंप्यूटर से। तो यहाँ से हम फाइल को अपलोड करेंगे एंड जहाँ पे वो हमने अभी जो पिक्चर थी वो सेव की थी उसको यहाँ से ले लेंगे, तो वो जो इमेज है वो यहाँ पे आके अपलोड हो जाएगी। या इसके अलावा यहाँ से फ्री इमेज का भी ऑप्शन आपको मिलता है, तो फ्री इमेज पे भी जाके आप सिंपल कंप्यूटर यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और यहाँ पे आपको अनस्प्लैश से बहुत सारी इमेजेस मिल जाएंगी। तो मान लीजिए आप ये इमेज भी यहाँ से लेके और ऐड टू पेज कर सकते हैं और इसे यहाँ से सेव कर सकते हैं। दोनों ही परिस्थितियों में वो जो इमेज है जो आपने अभी वहाँ से एंटर की है वो आपको यहाँ पे आके मिल जाएगी। तो देखो टाइटल हमने यहाँ पे डाल दिया, इमेज हम यहाँ से दोबारा से एक बार मैं इसको लेके डाल देता हूँ, देखिए ठीक है इस तरह से। और इसके नीचे अब हमें कंटेंट लिखना है, कंप्यूटर क्या होता है, ये किस तरह से काम करता है। तो कंटेंट आप दो तरह से लिख सकते हैं। जैसे आप यहाँ इस वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको एडिट टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा और दूसरा ऑप्शन मिलेगा आपको एआई असिस्ट का। एआई असिस्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा राइट अ पैराग्राफ अबाउट। आपको एआई को ये बताना है कि आप किस बारे में एक पैराग्राफ लिखना चाहते हैं। सो जो टाइटल है आपका उसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और मैं आपको हिंदी में ही एक बार एआई से ये आर्टिकल लिखवा के दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ से ये जो टाइटल है इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से जनरेट टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब देखो यहाँ पे ये वर्किंग कर रहा है, राइटिंग कर रहा है, लेकिन जब तक ये राइटिंग कर रहा है मैं आपको बता देता हूँ कि पूरी तरीके से एआई पे डिपेंड नहीं रहना है। कोई भी व्यक्ति आपका ब्लॉग पोस्ट तभी पढ़ना चाहेगा जब वो आपका ओरिजिनली इनपुट उसमें रहेगा, यानी वो दिखाई देगा कि वो आपके द्वारा लिखा गया है। अदरवाइज कंप्यूटर से तो बहुत सारी चीज़ें वो खुद भी रिसर्च कर सकता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जो आपके द्वारा रिसर्च की गई हों, आपके द्वारा स्वयं लिखी गई हों, आपकी भाषा शैली हो, तभी पढ़ने में अच्छा लगता है। तो इससे रिसर्च करने का काम आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लिखने का काम आपको ही करना है। सो थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे एआई ने मुझे ये कुछ एक छोटा सा पैराग्राफ यहाँ पे लिख के दिया है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। और ये पैराग्राफ मुझे सिर्फ इसलिए दिया गया है ताकि मैं इसमें और भी कुछ बहुत सारी चीज़ें जोड़ सकूँ। इसके बाद में इसमें अगर आपको कुछ एडिट करना है, कुछ बढ़ाना है, तो आप यहाँ से एडिट टेक्स्ट का यूज़ करके जो भी चाहें वो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, पैराग्राफ एंटर कर सकते हैं, कोई टेबल एंटर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टेक्स्ट को एडिट करने के लिए ऊपर पूरा आपको जो फॉर्मेटिंग बार है वो दिया गया है। यहाँ से आप देख सकते हैं ढेर सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। बैकग्राउंड का कलर आप चेंज कर सकते हैं, एनिमेशंस आप चेंज कर सकते हैं। अब ये ब्लॉग आर्टिकल जो हमने लिखा है ये आपके वेबसाइट पे लाइव कैसे जाएगा? अब सिंपल इसको आपको यहाँ से सेव कर देना है और ब्लॉग पे जाके ये जो आर्टिकल आपको यहाँ पे दिख रहा है इसको यहाँ से आप जो थ्री डॉट्स हैं इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे पब्लिश कर देंगे। जैसे आप इसे पब्लिश करेंगे तो ये देखो पब्लिश वाले सेक्शन में आपको दिखने लग जाएगा। उसके बाद आपको अपडेट वेबसाइट पे क्लिक करना है और जब आप अपनी वेबसाइट पे जाएंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, व्यू और वेबसाइट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Blog वाले सेक्शन के अंदर ये जो आपका Blog है ये आपको दिखने लग जाएगा। इस पर हम क्लिक करते हैं और देखिए वही इमेज यहाँ पे आ गई और वो जो आर्टिकल हमने लिखा था एआई से वो यहाँ पे डिस्प्ले हो गया।
तो चलिए अब समझ लेते हैं कि वो कौन-कौन से टॉपिक हैं जिन पे आप blogging कर सकते हैं और सफलता प्राप्त कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे पहला जो टॉपिक मैंने यहाँ पे लिया है वो है हॉबी। देखिए, कोई भी व्यक्ति जब blogging शुरू करता है तो वो अपने रुचि के हिसाब से जो उसको सबसे बढ़िया जो उसका इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होता है वो उसकी रुचि होती है। जैसे किसी को गार्डनिंग करना पसंद है, किसी को ड्राइंग करना पसंद है, किसी को आर्ट पसंद है, या कोई म्यूज़िक बहुत अच्छे से जानता है तो वो उसके बारे में blogging कर सकता है या Blog शुरू कर सकता है। तो ऐसे ही कुछ आइडियाज़ हम यहाँ पे लेके आए हैं जो आपके हॉबी से जुड़े हुए हो सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो आइडिया आपको दिख रहा है वो है गार्डनिंग। अगर आप गार्डनिंग के बारे में जानते हैं, आपको अच्छा लगता है कि पौधे कैसे लगाए जाते हैं, कैसे उनकी सॉइल तैयार की जाती है, तो आप गार्डनिंग के ऊपर भी blogging कर सकते हैं और लंबे समय तक लगातार आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं। दूसरा टॉपिक आता है ड्राइंग। आप अपने Blog के माध्यम से बच्चों को और बड़ों को ड्राइंग सिखा सकते हैं। कौन से वो सरल तरीके हैं जिनसे बड़े आसानी से ड्राइंग की जा सकती है। सो बेसिक से एडवांस तक आप यहाँ पे blogging के माध्यम से ड्राइंग भी सिखा सकते हैं। सो अगला टॉपिक है हमारा आर्ट एंड क्राफ्ट। तो अगर आप आर्ट और क्राफ्ट में रुचि रखते हैं, आप कुछ क्रिएटिव करते हैं, तो भी आप blogging के माध्यम से लोगों को इसके बारे में जानकारी दे सकते हैं। अगला जो टॉपिक है वो है हमारा म्यूज़िक। तो आप अगर म्यूज़िक में रुचि रखते हैं और लोगों को उसके बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो आप म्यूज़िक के ऊपर भी blogging कर सकते हैं। अगला जो टॉपिक है, अगला जो निश है वो है राइटिंग। अगर आपको लिखना अच्छा लगता है, जैसे आप कविताएं लिखते हैं, कहानी लिखते हैं, जोक्स लिखते हैं, या आप कोई और इस तरह का आर्टिकल लिखते हैं, तो आप blogging कर सकते हैं। आप लगातार लंबे समय तक एक Blog बना सकते हैं और वहाँ पर अपनी जो रचनाएं हैं उनको शेयर करा सकते हैं। मोस्ट पॉपुलर टॉपिक होता है technology. आज के समय में बहुत सारे लोग हैं जो technology पे ही blogging करते हैं। technology में बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे किसी काम को कैसे किया जा सकता है। कोई आप विंडोज़ के बारे में अगर आपके पास टॉपिक है वो लिख सकते हैं। आप blogging के ऊपर भी एक Blog बना सकते हैं, आप विंडोज़ के ऊपर Blog बना सकते हैं, आप एजुकेशन के ऊपर Blog बना सकते हैं। सो technology में बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं, हज़ारों आइडियाज़ हैं। आपके पास अगर कोई ऐसा आइडिया है जिससे आप technology से संबंधित हो तो आप यहाँ पे blogging कर सकते हैं। अगर आपको फोटोग्राफी करना अच्छा लगता है, वीडियोग्राफी करना अच्छा लगता है और आपके पास वो सारे आइडियाज़ हैं, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, तो आप फोटोग्राफी वीडियोग्राफी के ऊपर भी Blog बना सकते हैं। आप समझा सकते हैं कि भाई कैमरे की सेटिंग्स कौन-कौन सी होती हैं और कौन सी सेटिंग पे एक बेस्ट फ़ोटो खींचा जा सकता है। आप समझा सकते हैं कि भाई वीडियो बनाते समय आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है और बहुत सारे टर्म्स होते हैं फोटोग्राफी के जो आप अपने Blog के माध्यम से बता सकते हैं।
अगर आपको इंटरेस्ट है फैशन डिज़ाइनिंग में या फैशन में तो आप एक Blog बना सकते हैं फैशन के बारे में। लेटेस्ट ट्रेंड्स कौन-कौन से चल रहे हैं फैशन के, कलर कॉम्बिनेशंस किस तरह के होने चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे बता सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है इंटीरियर डिज़ाइनिंग करना तो आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग से संबंधित भी एक Blog बना सकते हैं और अपनी जो आइडियाज़ हैं वो लोगों के साथ में शेयर कर सकते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक आता है travel का। travel में आप देखिए सिटी गाइड के तौर पे लोगों को अपने शहर के बारे में जानकारी दे सकते हैं, कहाँ पे अच्छा खाना मिलता है, अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है। बहुत सारे ज़बरदस्त टॉपिक हो सकते हैं ट्रैवलिंग से रिलेटेड अगर आप Blog कर रहे हैं। सो ये सारे आइडियाज़ जुड़े हुए थे हॉबी से। अगर आप इनमें से किसी पर भी Blog शुरू करने जा रहे हैं तो आप बड़े आराम से कर सकते हैं और उसमें सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सो अब हम बात करने वाले हैं हेल्थ से जुड़े हुए निश के बारे में। सबसे ज़्यादा जो इंटरनेट पे सर्च किया जाता है आज के समय में वो टॉपिक है वेट लॉस। कैसे आप किसी व्यक्ति का वजन कम कर सकते हैं, वो कौन-कौन से आइडियाज़ हैं जिनसे वेट को कम किया जा सकता है। अगर आप वो जानते हैं तरीके तो आप अपने Blog के माध्यम से बता सकते हैं। सो अगला जो टॉपिक आता है वो है डाइट का। आप हेल्दी डाइट्स के बारे में जानकारी दे सकते हैं अपने Blog के माध्यम से। लगातार बहुत लंबे समय तक नई नई आप बता सकते हैं कि सुबह आपको क्या खाना है, दोपहर में क्या खाना है, शाम को क्या खाना है। इसके अलावा आप न्यूट्रिशंस और सप्लीमेंट्स के बारे में जानकारी दे सकते हैं। अगर आप मेडिटेशन के बारे में जानते हैं तो मेडिटेशन के बारे में भी आप Blog के माध्यम से जानकारी दे सकते हैं। इसके अलावा अगला टॉपिक आता है स्किन केयर का। अगर आप स्किन केयर एक्सपर्ट्स हैं और अपनी राय लोगों के बीच में रखना चाहते हैं, अपनी जानकारी लोगों को देना चाहते हैं तो Blog के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप आयुर्वेदा में इंटरेस्ट रखते हैं और आपको बहुत सारे टर्म्स पता हैं आयुर्वेदा के, तो एक Blog आप आयुर्वेदा का भी बना सकते हैं और वहाँ भी उसके माध्यम से भी लोगों को जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद जो टॉपिक आता है हेल्थ से रिलेटेड निश में, वो है ब्यूटी केयर। अगर आप ब्यूटी केयर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी देना चाहते हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा सर्च किए जाते हैं, इनके ऊपर भी आप एक Blog बना सकते हैं। इसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है योगा का। तो योगा तो आप जानते हैं कि कितना पॉपुलर सब्जेक्ट है, कितना पॉपुलर निश है। आप अगर योगा में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप योगा से संबंधित टॉपिक्स के ऊपर भी Blog बना सकते हैं। भारत में बहुत सारे लोग फूड में इंटरेस्ट रखते हैं, फूड एंड कुकिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, और अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हैं तो उसके ऊपर भी आप Blog शुरू कर सकते हैं। इसमें आप कुकिंग के बारे में लोगों को बता सकते हैं कि कैसे बढ़िया कुकिंग की जा सकती है। अगर आपको बेकिंग आती है तो आप बेकिंग से रिलेटेड भी एक Blog बना सकते हैं और जानकारियाँ दे सकते हैं। इसके बाद में अगला टॉपिक है रेसिपीज़ का। आप स्टेप बाय स्टेप कोई रेसिपी कैसे तैयार की जाती है इसके बारे में आप जानकारी दे सकते हैं। आप अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से रेसिपीज़ बना सकते हैं। आप नॉन वेज वेज रेसिपीज़ के बारे में भी लोगों को जानकारी दे सकते हैं। तो अगर आप जानते हैं किचन के कुछ हैक्स और टिप्स तो उसके बारे में भी अपने Blog के माध्यम से जानकारी दे सकते हैं। सो, ये जो सारे आइडियाज़ हैं वो है फूड एंड कुकिंग के।
इसमें से भी आपको एक आइडिया अगर अच्छा लगता हो तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे एंटरटेनमेंट सेक्टर की, और ये भी सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला निश होता है गूगल पे और इंटरनेट पे। तो अगर आपको मूवीज़ देखना अच्छा लगता है और आप बहुत बारीकी से कोई मूवी देखते हैं तो आप उसका रिव्यू लिख सकते हैं। आज के टाइम पे जब भी कोई व्यक्ति मूवी देखने जाता है तो पहले उसका रिव्यू पढ़ता है, उसके बाद में हॉल में जाता है। तो आपको अगर अच्छा लगता है मूवी देखना और आप उसके बारे में लिख सकते हैं तो आप मूवी रिव्यू के लिए एक Blog बना सकते हैं। इसी तरह से टीवी शोज़ के रिव्यूज़ भी किए जाते हैं, आप उसके ऊपर भी एक Blog बना सकते हैं और बहुत लंबे समय तक, क्योंकि आपको लगातार टॉपिक्स मिलते रहेंगे। आजकल तो लोग ओटीटी पे रिलीज़ होने वाले जो एपिसोड्स होते हैं उनके लिए भी रिव्यू लिखते हैं, तो आप अगर लिखना चाहें तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको मूवीज़ के कुछ फैक्ट पता हो, बहुत ज़बरदस्त फैक्ट जो लोगों को नहीं पता होते हैं, लोग उसमें भी इंटरेस्ट रखते हैं, तो मूवीज़ फैक्ट के ऊपर भी आप एक Blog बना सकते हैं। इसके अलावा आप सॉन्ग लिरिक्स के ऊपर एक Blog बना सकते हैं और लगातार जितने भी नए गाने रिलीज़ होते हैं उनके लिरिक्स आप टाइप कर सकते हैं, या तो हिंदी में या तो इंग्लिश में, जैसे भी आप चाहें वैसे आप टाइप कर सकते हैं और बहुत लोग इनको सर्च करते हैं। इसके बाद में आता है अगला टॉपिक जो है मूवी डायलॉग का। तो ये भी एक बहुत सर्चेबल टॉपिक है, बहुत सारे लोग मूवीज़ के बेस्ट डायलॉग को सर्च करते हैं, तो इस टॉपिक के ऊपर भी आप एक Blog बना सकते हैं।